NIACL Assistant में एक चीज़ लेफ़्ट थंब इम्प्रेशन का भी यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा, क्योंकि ध्यान में एक चीज़ रखिएगा कि जब आपका बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होता है क्यों तो लोगों को पता नहीं होता है। फिर भी मैं आपको बता दूं कि यहाँ जो लेफ़्ट थंब आप अपलोड करते हो, राइट थंब भी आप अपलोड करते हो, तो वो जो थंब है उसी बेसिस पे आपका जो बायोमेट्रिक है वो आपका लिया जाता है और वो बायोमेट्रिक तभी रीड होगा जब उसी के अनुसार इंस्ट्रक्शन को आप फॉलो करके आप अपना जो लेफ्ट थंब है वो आप या राइट थंब है वो आप इम्प्रूव करोगे। देखो लेफ्ट थंब इंप्रेशन जो आपका रहता है वो आपका वाइट पेपर से ब्लैक या ब्लू इंक से होना चाहिए। दूसरी चीज़ ध्यान में रखने वाली बात यह है कि जब भी आप लेफ्ट थंब में आप कहीं ना कहीं अपलोड कर रहे हो तो वहाँ पर आप कई बार लोग क्या करते हैं ना, कई बार अपना थंब आप उन्होंने लिया और ऐसा करके कस के प्रेस करते हैं, तो आपको कस के प्रेस नहीं करना है, आपको एक नॉर्मल बस एक रखना है जिससे जो लकीरें हैं वो कहीं ना कहीं विजिबल अच्छी तरीके से, ध्यान में रखिएगा विजिबल अच्छी तरीके से लकीरें आपकी होनी चाहिए, ठीक है। वाइट वाइट पेपर से ब्लैक या ब्लू इंक, और बार बार मैं ये बात कह रहा हूँ क्योंकि अक्सर स्टूडेंट्स के फॉर्म रिजेक्ट होते हैं, उनको पता नहीं चलता है। तो आप ध्यान में रखिएगा कि अगर ये पूरा वाइट पेपर हो इतने में आपने किया हुआ है तो सिर्फ जब आप फ़ोटो खींचोगे तो इतने को ही आप क्रॉप कर लेना, वो क्रॉप ऐसे होगा आपका इस तरह, और इतने को ही अपलोड करना है, ये पूरे पेपर को खींच के अपलोड नहीं करना है क्योंकि, और दूसरी चीज़ जब भी आप अपलोड करोगे तो आपको वहाँ पे शो होगा कि आपने क्या अपलोड किया है, तो वो एक ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप इस फॉर्म को अच्छे से अप्लाई कर रहे हो, इसके लिए कहीं ना कहीं अच्छे से प्रिपरेशन करना चाहते हो।